Hello friends, welcome to my channel usefulinfo. आज की मेरी वीडियो सर्दी में उंगलियों की सूजन से संबंधित है। सर्दी के मौसम में अक्सर ठंडे पानी में काम करने से उंगलियां सूज जाती हैं। सर्दियों में उंगलियों पर सूजन ना आए उसके लिए आप हल्के गुनगुने पानी में काम कर सकते हैं, या कई बार कुछ महिलाएं ठंडे पानी में काम करके उनकी सिकाई करती हैं, इस वजह से भी उंगलियां सूज जाती हैं। उंगलियां सूजकर मोटी काली भद्दी सी दिखती हैं, उनमें खुजली होती है। इस वीडियो में मैंने उंगलियों की सूजन के लिए कुछ घरेलू उपाय बताए हैं। विंटर केयर से संबंधित मैंने और भी अनेक वीडियो बनाई हैं, जैसे फटे होठ, फटे हाथ, ड्राई स्किन, क्रैक्ड हील्स आदि। आप यह सब वीडियो भी मेरे चैनल पर देख सकते हैं। अब मैं आपको सर्दी में उंगलियों में सूजन के लिए घरेलू उपाय बता देती हूँ। सर्दी में उंगलियां सूजने पर मटर को पानी में उबालकर उस पानी से धोने से सूजन में लाभ होता है। 50 ग्राम शलगम 1 किलो पानी में उबालें। थोड़ी देर इस गर्म पानी में हाथ पैर रखने से उंगलियों की सूजन दूर हो जाती है। पानी में ज़्यादा काम करने से जाड़ों में उंगलियों में सूजन या खाज हो जाए तो पानी में फिटकरी उबालकर उससे धोएं, ठीक हो जाएगी। सर्दियों में उंगलियों में सूजन आ जाती है। 4 चम्मच सरसों के तेल में 1 चम्मच बारीक पिसा हुआ सेंधा नमक मिलाकर गर्म करें और रात को इसे उंगलियों पर लगाकर मोजे पहनकर सो जाएं, सूजन मिट जाएगी। आशा करती हूँ आपको मेरी बताई इन्फो पसंद आई होगी और आप वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करेंगे। आपको यह वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। मैं आपके लिए ऐसे ही यूनिक कंटेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाती रहती हूँ। Thanks for watching, take care.